अमेठी के जगदीशपुर में कचनाओ जा रहे पिता पुत्र ट्रक की चपेट में आए गंभीर उपसे घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में कराए गया भरती पुत्र की मौत हो गई और पिता की हालत हुई गंभीर डाक्टरों ने ट्रॉमा सेंटर लखनो किया रेफर सुचना पर पहुँची पुलिस ने लास को अपने कबजे में लेकर ट्रक बाच्चालक की तलास की सुरूर। साथी भी हो सकता है सुल्तानपूर पुलिस का सरानिय कारे थाना कादीपूर से 450 ग्राम अवैद गांजा के साथ अव्युक्त किया गिरफ्तार थाना गोसाईगं से तीन वांचीत अव्युक्त। थाना चांदा से एक अव्युक्ती गिरफ्तारी जनपद में कोविड-19 के द्रिष्टिकर चलाये जारे अभियान में 471 लोगों के विरुद्ध मास्क ना लगाये जाने वा थूकने के संबंद में 47,300 रुपए का चालान वसूला गया। जनपद में सांती विवस्ता भंकी जाने के संबंद में 27 व्यक्तियों को अलग-अलग मामलों में किया गिरफ्तार अदालत में किया गया पेस। अमेठी में समासेवी राजेश मसाला का सराहनिय कदम गंभीर बिमारी से ग्रस्त दो लोगों को इलाज के लिए 50-50,000 रुपए दिये गए। जंगल रामनगर निवासी ब्रेंट टूमर बिमारी से पीढ़ित वहीं दूस्य तरह प्रामगर निवासी प्रेम चंद्र जैसवाल को इलाज के लिए दिये गए 50-50,000 रुपए राजेश मसाला ने कहा है कि छेत्र में इन सभी लोगों के इलाज के लिए जो भी मदद होग अमेठी में सवाजादी पार्टी के छात्र सभा के प्रदेश कारकारणी सदस्य जैसिंग ने कारगरताओं के साथ किया हवन पूजन पूर्व मुखमंत्री मुलायम सिंग यादो की कोरोना पॉस्टिव रिपोर्ट आने के बाद अमेठी के सिवनगर खेरोना इस्तिषिव पीडित ने आरोप लगाते हुए का है कि फ्राड के आरोपी को पकड़ने के लिए ले जा रहे पीट को ही रास्ते में दरोगा ने जम कर पीटा है और किसी को पताने पर जहांनसे मार कर लास्ट को गायब करने कि धमकीती है कोई कारवाही नो होने पर पूलिस अधिकर कांग की है है कौने कोरी गंच कोत्वाली में थैनात हैं दरवगा कोरी गंच कोत्वाली छेथ के बस्ती देई का रहने वाला है पिडित हमा अब तक सुल्तापुर में ko रोब की हो चुकी है मौत किमे अमेठी में भी उननीस व्यक्तियों की रिपोर्ट आई है कोरोना पॉजिटिव, अभी तक कुल यहाँ पर 2708 कोरोना पॉजिटिव मामले, वर्तमान में 246 एक्टिव केस है और अब तक 24 लोगों की कोरोना से हो चुकी है माउत. सेंफ्रेंट ग्रूप लेकर आए हैं सेंफ्रेंट स्टेट सुल्तानपूर रोड लखनो में LDA और रिरा अप्रूवड 3BH के विला वो भी फ्लैट के दाम में लोन सुविधा के साथ और जब एंकर स्टोर और शॉप्स भी उपलब्ध हैं तो फिर कहीं और क्यू जाना? सुल्तानपूर में फिटनेस प्रमाड पत्र बनवाने वाले सिक्षकों की जिलाश्वताल में भारी भीर जुट गई है दलालों की सक्रियता से महिला सिक्षकों की बड़ी दुसवारियां हो रही है मुख्य चिकिस्सा अधिक्षक से फिटनेस प्रमाड पत्र के लिए सेन जयनती समारों का कारक्रम का हुआ आयोजन अग्रहरी समाज के अध्यक्ष ग्यांचंद अग्रहरी ने की कारक्रम की सुरवात अग्रिसेन जी को दीप प्रजुलित कर आरती के साथ किया गया कारक्रम का सुबारम। का लिया गया जायजा सुरक्षित वा स्वास्त वर्दक महौल में तेवहार मनाने की लोगों से अधिकारियों ने किया पी सुल्तानपूर के बलदीराय बलाग प्रमुक पर विद्धुत उपखंड अधिकारी करमचारी द्वारा लगाया गया कैम ग्रामिड उभुकताओं का विद्धुत बिल जमा करने से संबंदी समस्या का किया गया निराकरन बकाया विद्धुत बिल जमा कराने के साथ विद्धुत बिल में सुधार भी किया गया सुल्तानपुर में नीट 2020 की परिक्षा में एम लर्निंग कोचिंग इंस्टूट सुल्तानपुर के चात्रों ने मारी बाजी नीट का रेजल्ट घोसित होते ही सिलेक्ट हुए बिद्यार्तियों में खुसी की लहर सरवाधिक अंक पाने वाले चात्रों को मिठाई खिलाकर और माला पहना कर किया गया सम्मानिद चर्चाओं का बाजार हुआ गर्म अमेठी पुलिस की बड़ी लापरवाही आई सामने वर्स 2018 में सर्फदंस, दीवाल गिरने, विजली के करंट लगने तथा पानी में टूप कर हुई मौतों के पोस्माटम के दोरान स्वास्त विभाग द्वारा सुरक्षित किये गए बिसरा को पुलिस द्वारा अभी तक जाच के लिए न भेजे जाने मामले में कारवाही करने के लिए जिलाधिकारी और पुलिस अदिक्षक से मिले भार्दी जन्ता पार्टी के वरिष्ट नेता एवं पूर्विधायक तेजभान सिंग पुर्विधाय कारोव की पुलिस के लापरवाही की चलते अभी तक लोगों को नहीं मिला दुरगटना भीमा का लाप तहिसीनों से नम मंग कर हमारा कहना था कि इसमें पुलिस से रिपूर्ट मंगो कि ये लपरवाही आपकी है समय सीमा के अंदर विश्रा जाना चीए समय सीमा के अंदर विश्रा लोड के आना चीए और फाइल में लगना चीए अमेठी बलाक में उपजिलादिकारी योगेंदर सिंग और वीडियो हरिक्रेश्ण मिस्रा की अध्यक्षता में बेलोग के साथ की गई बैठक बेलोग को छेत्र में जाकर नामावली नामंकन सुची में नाम जोडने हटाने के लिए दिया आदेश फरजी नाम जोडने पर कारे से हटा देने की कही गई बाद उन सर्तों के बारे में कि किन सर्तों पे किसी का नाम एड होगा किन सर्तों के आधार पे नाम हटाया जा सकेगा निवान सार इस पे विस्तित परिशुशन का रिक्रम उन लोगों ने यहां और्गिनाईज किया है सच्चाई वही जो हम बताए